नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel money matters में। आज के इस वीडियो में हम defence salary package और पैरामिलिट्री salary package के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि आप किस, आपको जो एसबीआई द्वारा salary package provide किए जा रहे हैं उसमें आपको क्या-क्या लाभ हैं। इन सभी लाभों के बारे में आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आपको मिले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले सबसे पहले बात करते हैं defence salary package या PMSP की। तो ये डीएसपी या PMSP दोनों में लगभग जो है सेम बेनिफिट्स हैं, पर इसमें रैंक के आधार पर कुछ जो कार्ड से इंटाइटल होते हैं वो उनके बेनिफिट्स को कम और ज़्यादा करते हैं। चलिए जो मेन बेनिफिट्स हैं वो आपको बताते हैं। सबसे पहले लाइफ टाइम जीरो बैलेंस आपको इसमें खोलने को मिलता है। इवन आप अगर रिटायर हो जाते हैं उसके बाद भी ये आपका चलता रहता है। दूसरा है आपको इंश्योरेंस कवर मिलता है। ये सभी रैंक्स के लिए है, चाहे वो डेथ एक्सीडेंट में हो या टेररिस्ट अटैक में हुई हो या क्रॉस ओवर फायरिंग या नक्सलाइट अटैक, किसी भी टाइप टाइप का जो अटैक है या फिर एक्सीडेंट है उसमें आपको डेथ कवर मिलता है। इसके साथ भी आपको जो पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है डेथ पे वो तीस लाख रुपए का है salary account पे, विदाउट कंडीशन, इसमें कोई कंडीशन नहीं है और ये सभी रैंक्स के लिए। इसके साथ साथ में आपको जो दूसरा बेनिफिट है वो गर्ल चाइल्ड एजुकेशन के लिए दो लाख रुपए और मैरिज के लिए दो लाख रुपए भी मिलते हैं आपको इसमें। इसके बाद में आपको अगर परमानेंट डिसेबिलिटी होती है तो आपको तीस लाख रुपए मिलते हैं और पार्शियल डिसेबिलिटी पे आपको दस लाख रुपए दिए जाते हैं। ये सुविधा चार एक दो हज़ार उन्नीस से लागू हुई है। अभी नेक्स्ट जो इसका है तो उसमें आपको बताते हैं benefits for DSP and PMSP accounts. इसमें आपको एक फ्री एटीएम दिया जाता है। तो फ्री एटीएम जो होता है उसमें एक डेबिट कार्ड दिया जाता है, एक आपको और एक आपकी फैमिली को दिया जाता है। इसमें दो कार्ड आपको दिए जाते हैं और दोनों के जो है कंबाइंड जो परचेजिंग जो वैल्यू है वो पचास हज़ार रुपये है। साथ ही साथ आप भारत के किसी भी एटीएम में फ्री कितनी भी ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं, इसके ऊपर कोई ट्रांजेक्शन्स की लिमिट नहीं है। इसके अलावा सीएसडी या सीपीसी कैंटीन्स में जो पीओएस मशीन है उसमें भी जब आप स्वीप करते हैं अपने कार्ड को तो आपसे उस पर भी कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। इसके बाद जो अदर सर्विसेज हैं जैसे कि इंटरनल बैंकिंग, मल्टीपल चेक और डिमांड ड्राफ्ट, आरटीजीएस या एनईएफटी ट्रांजैक्शन, इनके सारे के सारे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाते हैं। इसके बाद में जो है आपको हाई रेट इंटरेस्ट मिलता है, ऑटो स्वीप फैसिलिटी आपको मिलती है सेविंग अकाउंट के ऊपर। आपका पैसा है अगर एक निश्चित लिमिट के ऊपर जाता है तो अपने आप स्वीप होकर आपके एफडी अकाउंट में चला जाता है, एफडी अकाउंट बन जाता है, जिसको आप कभी भी लिक्विडेट कर सकते हैं और उसके ऊपर आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सात परसेंट से आठ परसेंट का मिलता है। इसके साथ साथ में आपको कंसेशन लॉकर मिलते हैं और फ्री कोर पावर मिलती है। फ्री कोर पावर का मतलब है कि आप कितना भी पैसा कहीं पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोन फैसिलिटी है वो सभी टाइप के आपको लोन इसमें ऑफर होते हैं, वो भी कम इंटरेस्ट रेट के ऊपर, कंसेशन रेट पे। इसके बाद जब आपकी जो है होम लोन, कार लोन और क्रेडिट एक्सप्रेस पर्सनल लोन के ऊपर hundred percent processing fees waiver है, आपको नहीं लगती एक भी पैसा। इसके साथ साथ में इन्होंने एक शौर्य होम लोन स्कीम चालू की है, जिसका रिपेमेंट आप अपनी पचहत्तर साल की उम्र तक कर सकते हैं। इन्होंने इसके बाद में नेपाली और गोरखा लोगों के लिए, गोरखा सोल्जर्स के लिए एक अलग लोन, होम लोन फैसिलिटी भी प्रोवाइड की है। इसके अलावा जो आपकी फैसिलिटी मिलती है चालीस लाख से लेके दो लाख रुपए तक आपको इसमें ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी मिलती है। और साथ साथ में अगर एजुकेशन लोन की बात करें तो एजुकेशन लोन के ऊपर इन्होंने स्कॉलर स्कीम रखी है, जिसमें आर आर्मी के जो कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं, फाइव इंस्टीट्यूशंस हैं, उसके ऊपर इन्होंने बीस लाख तक का जो लोन है वो कंसेशन रेट पे ही प्रोवाइड कराते हैं। अभी हम अगर बेनिफिट देखें कि जो एम्प्लॉयर है उसको क्या बेनिफिट्स है, तो सबसे पहला है कि आपको इसमें हैसल फ्री अकाउंट ओपन होता है और इसमें जो है आपके जो जैसे मान लीजिए कोई इंस्टीट्यूशंस है, जैसे आर्मी का या या जो पैरामिलिट्री फोर्सेस का कोई इंस्टीट्यूशंस है, वहाँ पे उनकी रिक्वेस्ट पे इनका स्टाफ जाएगा और इनके रिक्रूट्स का पूरा अकाउंट्स खोल के आ जाएगा। तो आपको कहीं जाना भी नहीं है, तो ये हैसल फ्री आपके अकाउंट ओपनिंग हो जाती है। दूसरा होता है ऑनलाइन फैसिलिटी जो है मिलती है, पेपर वर्क जीरो है, आपके अकाउंट में पूरी सैलरी वो डाल सकते हैं विदाउट पेपर वर्क, एक पेन ड्राइव में पूरी सैलरी दे देंगे bank को और bank आपके इनके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको अपने आप जो जवानों को सैलरी डाल देता है। इसके साथ साथ में इन्होंने जो है अकाउंट को ये PMSP और DSP भारत का सबसे बड़ा अकाउंट होल्डर है जो एसबीआई का है। इसी के साथ साथ में और भी कई फैसिलिटीज़ हैं जिसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब इसमें इस बात होती है कि आप एम्प्लॉयज़ को क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। सबसे पहला बेनिफिट्स अगर हम बात करते हैं तो जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग है। आपके पास अगर एक भी पैसा नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका इसमें अकाउंट होता है, ना ही इसमें आपको कोई पैसा रखने की ज़रूरत है। जैसा कि ग्रामीण अर्थ क्षेत्र, ग्रामीण और शहरी में जो एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार की लिमिट है वो इसमें नहीं लागू होती है। साथ साथ में आपको जो है ये एक S B I credit card भी प्रोवाइड कराते हैं, जिसकी शुरुआत में लिमिट होती है बीस हज़ार के आसपास में, और जो जैसे जैसे आप इसका यूज़ करते हैं वो भी आपको इसकी लिमिट भी बढ़ाते रहते हैं और उसके ऊपर भी कोई चार्ज नहीं मिलता है।
और ये complimentary personal accident insurance death, ये 20 लाख रुपए तक का एक कॉम्प्लीमेंट्री आपको इंश्योरेंस देते हैं। अगर किसी तरीके से आपकी कोई डेथ हो जाती है तो आपको 20 लाख रुपए देते हैं ये। इसके बाद है कॉम्प्लीमेंट्री एयर एक्सीडेंट, अगर आप बाई एयर कहीं यात्रा कर रहे हैं, आपने इंश्योरेंस अगर नहीं भी लिया है और अगर आप में कोई क्रैश रैश हो, हो जाता है प्लेन, उस कंडीशन में आपको 30 लाख रुपए तक ये डेथ बेनिफिट्स देते हैं। इसके साथ में आपको personal loan, home loan, car loan और एजुकेशन लोन पे, जैसा कि मैंने पिछली पहले बताया था, वो आपको 100% फीस इनकी वेवियर है जो प्रोसेसिंग फ़ीस, साथ में कंसेशन रेट पे भी देते हैं। इनकी जो लॉकर फीस होती है वो 25% ये अदर्स से आपको कम चार्ज करते हैं। इसके साथ में ये एक देते हैं ऑटो स्वीप, जो आपका जो है ई मोड्स के तहत में मोड में आपका पैसा चला जाता है एक लिमिटेड पैसे को, जिसको स्वीप बोलते हैं। वो स्वीप से अगर आपके जैसे अकाउंट में एक लाख रुपए है तो आपको शो करेगा दस हज़ार रुपये, बाकी नब्बे हज़ार को ये स्वीप करके एक एफडी बना देते हैं। उस एफडी को आप कभी भी लिक्विड करते हैं, उसके ऊपर जो interest of rate of interest है वो नॉर्मल अकाउंट से ज़्यादा मिलता है, जिससे कि आपको एक और बेनिफिट होता है। ये बोलते हैं avail to demat and online trading account at the time of boarding itself, मतलब ये आपको एक डीमेट और ऑनलाइन ट्रेडिंग अकाउंट भी प्रोवाइड करते हैं यदि आप इनसे रिक्वेस्ट करोगे। ये तो आपको एक जनरल अकाउंट पे मिल जाती है, पर ये इन्होंने कुछ स्पेशल फीचर्स के साथ में पैरामिलिट्री के जवानों के लिए और सेना के जवानों के लिए रखी हुई है। इसके साथ में आपको multi city cheque, draft, SMS alerts, online जो N E F T, R R T G S, साथ में जो आपका ये एटीएम का मेंटेनेंस चार्ज वगैरह सब कुछ फ्री है। अब ओवरड्राफ्ट की अगर बात करते हैं तो ओवरड्राफ्ट जो है आपकी सैलरी का करीबन दो दो गुना, यानी कि एक जो जवान की सैलरी मतलब होती है अगर अठारह हज़ार है तो छत्तीस हज़ार यानी करीबन चालीस हज़ार तक उठा सकता है। और जो ऊपर वाले जो रैंक्स हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग में इसका पैसा बढ़ता और घटता है। तो दो गुना दो मंथ की सैलरी को आप ओवरड्राफ्ट कर सकते हैं। साथ में रिवार्ड्स पॉइंट्स भी ये वेरिएट जो ट्रांजेक्शन्स पे देता है। इनका एक एस बी आई रिवार्ड्स करके एक प्रोग्राम है जिसमें आप अगर डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से तो इसमें नहीं है, पर डेबिट कार्ड से अगर आप स्वीप करते हैं तो वो आपको कुछ पॉइंट्स देता है। एक रुपये की परचेजिंग पे पच्चीस पैसे का पॉइंट, एक पॉइंट देता है, चार रुपये में एक पॉइंट देता है। इस तरीके से ये आपको पॉइंट देता है जिसको आप रिडीम कर सकते हो वेरियस प्रोडक्ट या कैश में। इसके साथ में ये जो डेबिट कार्ड और इनका एक योनो एसबीआई फैसिलिटी भी इन्होंने योनो ऐप भी डाउनलोड किया है, अपलोड इन्होंने अवेलेबल करवाया है, आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। योनो के तहत आप बहुत सारी स्कीम्स को ऑनलाइन ही एक्सेस कर सकते हैं। साथ में जो है ये बोलते हैं कि अगर PMSP या एमएसपी या dsp जो भी अकाउंट आपके पास है, आप इन अकाउंट्स को पेंशन के बाद तक कंटिन्यू कर सकते हैं। अब इन्होंने एक थोड़ा सा क्लॉज रख रखा है कि अगर आप एक्स सर्विस पर्सनल्स हैं और आपने अगर पेंशन अभी ले रहे हैं उस bank में, और जो एग्जिस्टिंग पेंशनर्स अगर वो चाहें कि वो इस अकाउंट, अपने अकाउंट को इस तरीके के अकाउंट में कन्वर्ट करा दें, तो अभी तक इस पर विचार किया जा रहा है, पर अभी इस तरीके से फीचर्स अवेलेबल नहीं है जो अभी करंट में पेंशनर्स है, यानी कि जो ये अकाउंट्स आए थे इनसे पहले के जो भी हैं 2010 के 8 या 10 के सॉरी आठ नौ में ये अकाउंट्स लागू हुए थे, उससे पहले जो भी पेंशनर्स हैं उनको ये फैसिलिटी भी दी नहीं जा रही है, पर कोशिश से आगे हो जाएगी। अब ये एक्सप्रेस क्रेडिट पर्सनल लोन ये प्रोवाइड कराते हैं। ये एक्सप्रेस प्राइवेट पर्सनल लोन इतना फास्ट होता है कि आप अगर bank में ब्रांच में एक विजिट कीजिए, आपको मतलब विदाउट पेपर के आपको ये लोन प्रोवाइड कराते हैं। एयर एक्सीडेंट इंश्योरेंस का कवर मैंने आपको बता ही दिया है कि तीस लाख रुपए तक आपका ये कवर करते हैं। अब इसमें आता है मुद्दा कि पैरामिलिट्री salary package में कौन-कौन से फोर्सेस आती हैं, तो इसमें सबसे पहले है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, दूसरा है BSF, CISF, SSB, ITBP और एनएसजी। ये सारी इनकी PMSP के अंडर में आती है। अब बताता हूँ आपको कार्ड एंटाइटलमेंट। तो कार्ड एंटाइटलमेंट किस तरीके से है, सिल्वर कार्ड जो होता है सूबेदार मेजर से लेके फॉलोअर स्टाफ तक को सिल्वर कार्ड ऑथराइज है। गोल्ड कार्ड जो होता है डिप्टी कमांडेंट से उससे लेके असिस्टेंट कमांडेंट तक होता है। डायमंड कमांडेंट और सेकंड कमांडेंट के, और प्लेटिनम कार्ड जो होता है इसके ऊपर के सभी अधिकारियों को लागू होता है। अब नेक्स्ट अगर हम defence salary package की बात करते हैं तो आर्मी में किस तरीके से कार्ड एंटाइटलमेंट है। Silver card JCOs to other rank को मिलता है, गोल्ड होता है लेफ्टिनेंट से लेके और मेजर रैंक तक के लिए, डायमंड लेफ्टिनेंट कर्नल और कर्नल, प्लेटिनम ब्रिगेडियर से लेके अप टू अबव सारा रैंक उनको मिलता है। अभी जब नेवी की बात करते हैं तो सी टू ऑफिसर से लेके और क्या बोलते हैं मास्टर शेफ पेटी तक, मतलब कि इनका जो कुक है, फॉलो स्टाफ है, वहाँ तक को इनको सिल्वर कार्ड है। गोल्ड स्टाफ, गोल्ड जो कार्ड देते हैं ये है सब लेफ्टिनेंट से लेके लेफ्टिनेंट कमांडर तक को देते हैं। डायमंड ये कमांडर और कैप्टन को देते हैं। प्लेटिनम इसके ऊपर के सभी रैंक को देते हैं। अब अगर ये dsp account airforce की बात करें तो इनके जो बिलो जो है ऑफिसर्स रैंक को है वो सिल्वर कार्ड है। गोल्ड कार्ड इनका फ्लाइंग ऑफिसर से लेके स्क्वाड्रन लीडर तक को है। डायमंड कार्ड विंग कमांडर से लेके ग्रुप कमांडर तक को है, कैप्टन तक को है, और प्लेटिनम इसके ऊपर के सभी को। अब ये डीएसपी इन्होंने एक्सटेंड किया है ग्रिफ के लिए और बीआरओ के लिए, तो सिल्वर कार्ड बीआरओ में सेम जो भी रैंक ऑफिसर से नीचे है सिल्वर कार्ड, असिस्टेंट इंजीनियर से लेकर मेडिकल ऑफिसर तक को ये गोल्ड कार्ड देते हैं। डायमंड कार्ड ये सुपरिटेंडेंट इंजीनियर से लेकर डायरेक्टर तक को देते हैं और प्लेटिनम कार्ड इनका चीफ इंजीनियर से लेकर डायरेक्टर डीजी तक को ये ये कार्ड प्रोवाइड करते हैं। तो इसके ये जो थी और डीएसपी आपकी ये डीएसपी है, ये assam rifle को भी लागू होती है क्योंकि assam rifle है वो आर्मी के ऑफिसर्स द्वारा गवर्न होता है। तो इसमें सिल्वर कार्ड है, ये लेस नायक से लेके मेजर तक को यानी सिपाही भी इसमें आता है। गोल्ड जो कार्ड ये प्रोवाइड करते हैं डिप्टी कमांड कमांडर से, कमांडेंट से लेके असिस्टेंट कमांडर, मतलब इक्विवेलेंट तो कैप्टन और लेफ्टिनेंट कैप्टन, क्योंकि वही इसमें आते हैं, तो वो आर्मी वाले वही ऑफिसर्स जो आर्मी के बाकी जो इनका है सब कुछ आर्मी के तरीके से है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपको जो PMSP और डीएसपी यानी कि सेना और अर्धसैनिक बलों के जवानों को मिलने वाले एसबीआई द्वारा जो सैलरी पैकेज मिलता है उसकी पूरी जानकारी आपको देने की कोशिश की है। आपको पसंद भी आई होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को ना भूलें। और ये शेयर चलता रहना चाहिए ताकि सभी जवानों तक ये वीडियो पहुंचे और वो अपने जाने कि उनको क्या मिलता है एसबीआई के द्वारा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। इसी नोट के साथ वीडियो करता हूँ वाइंड अप। थैंक्स।